Hello students, welcome to course Asha. हम आज लेक्चर फोर में हैं REDOX REACTIONS के, जहां हम कैलकुलेशन कर रहे थे n फैक्टर का। लेक्चर थ्री हमने n फैक्टर के कैलकुलेशंस में ही निकाला है। आज का लेक्चर भी ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट n फैक्टर की कैलकुलेशंस में ही जाएगा, पर आज के एजेंडे में बैलेंसिंग ऑफ REDOX REACTIONS भी एक पार्ट होगा, जो लास्ट सेगमेंट होगा आज के लेक्चर का। तो बैलेंसिंग करके हम आज के लेक्चर को कंक्लूड करेंगे। फिलहाल कंटिन्यू करते हैं REDOX REACTIONS के लेक्चर फोर को। हमारा एजेंडा, हमारा topic calculation of n factor. N factor क्या था रिकॉल कराने की ज़रूरत नहीं है, अगर ज़रूरत पड़ती है तो लेक्चर थ्री को जाकर पूरा देख लीजिए। डिटेल्ड डिस्कशन n फैक्टर के बारे में दिया हुआ है। इससे ज़्यादा शायद ज़रूरत भी नहीं होती, और इससे ज़्यादा शायद करोगे भी तो क्या करोगे, जितना पढ़ाया है लेक्चर थ्री में that is more than sufficient कि आप n फैक्टर पे एकदम सुपर कमांड हासिल कर लोगे। फिलहाल हम आगे बढ़ते हैं, कैलकुलेशन ऑफ n फैक्टर को कंटिन्यू करते हैं। देखें कुछ रिएक्शंस के तरह हम लोग कुछ छोटी मोटी रिएक्शंस के एग्जाम्पल ले लेकर n फैक्टर को निकालने की कोशिश कर रहे थे और देख रहे थे, प्रैक्टिस कर रहे थे। और ये भी देखा था कि जो बेसिसिटी या एसिडिटी के टर्म्स में, अ, n फैक्टर की डेफिनेशंस किताबों में लिखी मिलती है, वो कहीं ना कहीं गड़बड़ हो जाती है। हमें दिखता है कि मोनोबेसिक एसिड है या di basic acid, tri basic acid है, किताबों में डेफिनेशन में n फैक्टर की जगह पे बेसिसिटी ही लिख दिया होता है। एक एसिड है जो ट्राई बेसिक एसिड है, लेकिन रिएक्शन के अंदर उसके दो ही एच प्लस आयन रिलीज हो रहे हैं, उसकी n फैक्टर की वैल्यू तो दो होगी, तीन नहीं होगी। पर किताबों से जो हमें फार्मूला मिलता है उसके अकॉर्डिंग तीन होगी, लेकिन ऐसा नहीं होता। सवालों में जो बुक्स में सॉल्यूशन देखते हैं वहाँ भी दो ही आंसर लिखा होता है, दो ही लेकर करते हैं। वैसा क्यों करते हैं ये शायद बच्चे एक्सट्रैक्ट नहीं कर पाते बुक से। तो वो सारा हिस्सा जो बच्चे किताबों से, स्टडी मटेरियल से ढूंढ कर निकाल नहीं पाते हैं, वो सारा निकाल कर हमने अपने लेक्चर में डाल दिया है। देख लीजिए, सिंप्लीफाइड है, एक लेक्चर देखेंगे काम खत्म। आज का लेक्चर भी कुछ वैसा ही है। तो शुरुआत करते हैं अपने लेक्चर की, कैलकुलेशन ऑफ n फैक्टर, एक नई रिएक्शन और एग्जाम्पल से शुरू करते हैं। कंपाउंड हमारे पास पी बी एन थ्री का होल ट्वाइस है और ये कहीं जा रहा है। अब क्या रिएक्शन हो रही है इससे फ़र्क नहीं पड़ता, ऑक्सीजन कहाँ से आया कहाँ से नहीं आया मुझे फ़र्क नहीं पड़ता है। मैंने पहले ही कहा था मैं जिस कंपाउंड को डिकम्पोज होते देख रहा हूँ, ऑक्सीडाइज होते देख रहा हूँ, रिड्यूस होते देख रहा हूँ, सिर्फ उसको ही मैं लिख रहा हूँ। पूरी पूरी रिएक्शन लिखने की ना मुझे ज़रूरत है और ना ही मैं लिख रहा हूँ, ठीक है। तो कंफ्यूज नहीं होना है बिल्कुल। P B three O four plus N O three minus में कंपाउंड जा रहा है, जाने देते हैं, कोई दिक्कत नहीं। ज़रा इस कंपाउंड के बारे में थोड़ी डिस्कशन करें कि क्या है कितना है। ज़रा नाइट्रोजन की चर्चा करें और लेड की चर्चा करें तो मालूम पड़ेगा यार, है ना। तो लेड को देखो तो प्लस टू स्टेट में दिखाई देता है, और नाइट्रोजन को अगर देखो तो नाइट्रोजन जो यहाँ इस्तेमाल हो रहा है वो nitrogen minus one by three पर है।
ऐसा क्यों? क्योंकि अगर लेड प्लस टू पे है तो एन थ्री का होल ट्वाइस जो है वो प्लस टू पे होना चाहिए। तो एन थ्री कितने पे होना चाहिए? प्लस वन पे, सॉरी माइनस वन पे। और अगर वो माइनस वन पे है तो एक नाइट्रोजन कितने पे है? माइनस वन बाई थ्री पे। क्लियर है? आप जरा राइट हैंड साइड पे आ जाओ। ऑक्सीजन को देखो, ऑक्सीजन परऑक्साइड में minus one, super oxide type की चीज़ों में माइनस हाफ, वरना हमेशा हमेशा माइनस टू रहता है। ऑक्सीजन अगर माइनस टू है तो टोटल माइनस कितना बना? फोर ऑक्सीजन से माइनस एट, तो पीबी को भी कुछ वैसा ही होना चाहिए, तो प्लस एट बाई थ्री आएगा पीबी। नहीं निकालना आता तो दोबारा से देख लो, एक्स कर लो पीबी को, ये हो गया three plus minus two into four equal zero, क्योंकि फ्री मॉलिक्यूल दिखाई दे रहा है। थ्री एक्स बराबर एट, तो एक्स की value eight by three positive, ठीक है ना। तो मैं इसको इरेज भी कर देता हूँ, इसकी नीड नहीं, थोड़ा स्पेस मिल जाएगा। ये प्लस एट बाई थ्री। और ज़रा यहाँ नाइट्रोजन को आप देखिए तो ऑक्सीजन जो है वो तीन है, तो minus two into three plus nitrogen का एक्स बराबर माइनस वन। ये माइनस वन क्यों? क्योंकि ये अपने पास चार्ज आ गया है, ये फ्री मॉलिक्यूल नहीं है। X equal six minus one that is plus five. तो यहाँ पे जो नाइट्रोजन है वो प्लस फाइव स्टेट में बैठा हुआ है। मैं इसको फिर इरेज कर रहा हूँ। अब क्या करें, कुछ नहीं, आप लेड को देखिए, लेड यहाँ से यहाँ जा रहा है और जा रहा है, तो जो चेंज आ रहा है ऑक्सीडेशन नंबर में, वो चेंज को अगर आप देखें तो प्लस टू से एट बाई थ्री, तो आंसर आ रहा है टू बाई थ्री का। चेंज जो है वो टू बाई थ्री का है, ठीक है। सॉल्व करेंगे यही आएगा। और आप नाइट्रोजन को भी देख सकते हैं, ठीक। तो ज़रा आप नाइट्रोजन को देखें कितना चेंज ला रहा है नाइट्रोजन। तो मैं यहाँ से इसको एरो निकाल रहा हूँ और नाइट्रोजन तक लेके जा रहा हूँ। नाइट्रोजन में चेंज देखें तो चेंज आ रहा है सिक्सटीन बाई थ्री का। आप नाइट्रोजन का चेंज देखें, माइनस वन बाई थ्री से प्लस फाइव तक जा रहे हैं तो सिक्सटीन बाई थ्री का चेंज आ रहा है। ऐसे कैसे? ऐसे कैसे नहीं, समझो कि माइनस वन बाई थ्री से हम जा रहे हैं प्लस फाइव में, लेकिन ये तो एक नाइट्रोजन की बात है ना, मेरे एक मॉलिक्यूल के अंदर रिएक्टेंट में छः नाइट्रोजन है, तो मुझे सिक्स से मल्टीप्लाई भी कराना पड़ेगा। तो जो कुछ भी ये चेंज आ रहा है, इन दोनों को अगर आप माइनस करें, माइनस वन बाई थ्री और फाइव को, तो जो आएगा उसमें सिक्स का मल्टीप्लाई करेंगे तो जो चेंज है वो सिक्सटीन बाई थ्री आएगा। कोई दिक्कत तो नहीं? नहीं। अगर नहीं तो बहुत अच्छा। तो अब देखो गौर से समझना क्या स्टोरी हुई। n factor of compound कैसे निकलेगा? n factor of compound निकलेगा बेटा N factor of lead plus N factor of nitrogen से।
n factor of lead और n factor of nitrogen से, ठीक है ना। जरा सॉल्व करके दिखा दें क्या? सॉल्व करके दिखा देते हैं, चलो, हम्म, ताकि ये ना हो कि सॉल्व नहीं किया, सॉल्व ही कर लेते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। जरा देखो, माइनस वन बाई थ्री से हम जा रहे हैं प्लस फाइव में, तो चेंज कितने का आया अगर देखना हो तो मेरे हिसाब से सिंपली फाइव में से वन बाई थ्री को माइनस कर दीजिए, बस काम खत्म। ठीक, अब समझना है इस बात को, फाइव में से माइनस करना है माइनस वन बाई थ्री को, वो माइनस वन बाई थ्री है, तो बेसिकली हम इस ब्रैकेट को हटा के लिखें ये वन बाई थ्री, तो ये कितना आ गया, नीचे थ्री ऊपर फिफ्टीन प्लस वन सिक्सटीन, ओहो सॉरी सॉरी सॉरी, ये जो सिक्सटीन बाई थ्री का चेंज है ये बेसिकली एक एटम में है, तो पर मॉलिक्यूल जो चेंज है वो तो इंटू सिक्स आएगा। हम्म? तो जो ये चेंज आया ये आया टू बाई थ्री लेड में और sixteen by three into six अपने नाइट्रोजन में, ठीक है ना। ये कंपाउंड का टोटल n factor आ गया। इसको भाई साहब आप सॉल्व कर लीजिए, आंसर आ जाएगा, ठीक है ना। बड़ा आसान सिंपल है, कुछ खास नहीं है, और देख लेना यार कैलकुलेशन की बात है, उसमें कुछ बहुत बड़ा लोचा नहीं है। तो जो हुआ वो मैंने निकाल ही दिया है ना। चलो अगला कंपाउंड देखो, अगली रिएक्शन देखो। जो अगला केस है हमारा आज का लेक्चर इसी में जाने वाला है, और इसी में क्या बैलेंसिंग भी सीखेंगे, एक ट्रिक भी सीखेंगे बैलेंसिंग की। ये अब ये आएगा, मान लो आपका कोई रिएक्शन इस तरह लिखी हुई है, आयनिक टाइप की दे रखी है, किसी भी तरह की दे रखी है, और कह रहा है कि निकालो भाई, ठीक है, ये दे रखा है मान लो, क्या करोगे और कैसे सॉल्व करोगे? तो सबसे पहले तो एस सी एन के बारे में आपको पता होना चाहिए, तब तो कम से कम ऑक्सीडेशन स्टेट तो लिख पाओगे उसका, वरना तो लिख ही नहीं पाओगे। हम्म, तो चलो सबसे पहले एस सी एन की चर्चा करें कि ये क्या होता है। सबसे पहले sulphur, single bond carbon, triple bond nitrogen की चर्चा करो। हम्म, और जब भी ऐसा दिखाई दे तो सल्फर भाई साहब जो हैं वो दो बॉन्ड बनाना चाहते हैं। अभी सल्फर भाई साहब ने एक बॉन्ड बनाया है, तो इनके ऊपर तो माइनस चार्ज होना चाहिए, कोई परेशानी नहीं, ठीक है। अब इसका हाइब्रिडाइजेशन देखो, इसका हाइब्रिडाइजेशन तो sp दिखाई देता है क्योंकि दो पाई बॉन्ड से दो सिग्मा है, लोन पेयर तो है नहीं, ठीक, दो सिग्मा बॉन्ड से तो sp है। सल्फर को देखो तो सल्फर का हाइब्रिडाइजेशन sp3 दिखाई देगा। आपको कैसे पता? देखो सल्फर के आखिरी में छह इलेक्ट्रॉन होते हैं, एक तो शेयर कर लिया, बचे पांच, एक दो तीन चार पाँच, एक तो ये हो गया आपका सिग्मा बॉन्ड, एक लोन पेयर, दो लोन पेयर, तीन हो गए। एक जो फ्री रेडिकल था ये अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन था ये, और जो माइनस चार्ज है उसका इलेक्ट्रॉन, तो बन गए आपके तीन लोन पेयर एक सिग्मा बॉन्ड। तो एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन हो गया, हो गया। अब समझना, साफ सुथरी बात है कि अगर कार्बन और नाइट्रोजन की चर्चा करें तो नाइट्रोजन इज मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव, ठीक, कार्बन इज मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव, तो ये माइनस थ्री हो गया, और अगर ये माइनस थ्री है तो ये बेचारा अपना प्लस थ्री हो जाएगा, बिल्कुल सही बात है। लेकिन सल्फर और कार्बन की चर्चा करो तो सल्फर और कार्बन में सल्फर मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव है और कार्बन लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव है। पर इस केस के अंदर देखो तो सल्फर का हाइब्रिडाइजेशन sp3 है और कार्बन का हाइब्रिडाइजेशन sp है। तो जो हमें कार्बन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी या सल्फर की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी दी होती है वो सारी की सारी sp3 hybridization के लिए दी होती है। जो हम लोगों ने याद करो लास्ट लेक्चर में किया था कि सल्फर की, कार्बन की, आयोडीन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी को ऑलमोस्ट सेम बोला था। हम्म, याद है क्या? ये चीज़ें ऑलमोस्ट सेम बोली थी, लेकिन ये तब बोली थी जब वो sp3 hybridization में थे। हमारा सल्फर sp3 में है पर कार्बन sp में हो गया, यानी कि एस कैरेक्टर बढ़ गया, more the S character more the electron, more electronegative the element. अब इसका मतलब ये है कि सल्फर अगर sp3 में है, कार्बन sp3 में होता तो शायद सल्फर थोड़ा आगे होता, लेकिन कार्बन sp में आ गया तो कार्बन मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव हो गया, यानी कार्बन हमारा माइनस वन पे आ गया सल्फर के मुकाबले में, और सल्फर हमारा प्लस वन पे चला गया। ठीक है, मजा आ गया, नई चीज़ सीखी, बिल्कुल अच्छी चीज़ है ये। सल्फर का ये माइनस और ये प्लस मिला करके बनाते हैं ज़ीरो, सल्फर का ऑक्सीडेशन स्टेट ज़ीरो है। कार्बन को देखें तो ये जो आपका minus three, sorry minus one और प्लस थ्री है तो बनाएंगे आपको प्लस टू पर। और नाइट्रोजन को आप देखो तो भाई साहब तो बड़े अच्छे इलेक्ट्रोनेगेटिव हैं, इसका आएगा माइनस थ्री। ठीक, तो आप इसी रिएक्शन को एक बार नीचे दोबारा से रीराइट करें ताकि गंदगी ना फैले। हम्म, let me write it again. हमारी रिएक्शन जो थी वो कुछ इस प्रकार थी, B A S C N का होल ट्वाइस से हमें मिल रहा था बी ए प्लस आयन, फिर S O four minus two ion, फिर कार्बोनेट आयन मिल रहा था, फिर शायद नाइट्रेट आयन मिल रहा था, जो भी था यही था। अच्छा, इसके अंदर अगर गौर से देखो और घूम घूम के देखो तो सल्फर भाई साहब ज़ीरो पे थे, कार्बन हमारे प्लस टू पे थे और नाइट्रोजन हमारे जो थे वो माइनस थ्री पे थे। ये एक एक एटम है और सारे एटम गौर से देखो होल ट्वाइस लगा हुआ है, एक मॉलिक्यूल के अंदर दो दो बार आ रहे हैं। तो हम जब इनका चेंज निकालेंगे ऑक्सीडेशन स्टेट का तो उसे टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तब जाके टोटल चेंज आएगा। ठीक है, तो देखो सल्फर को पहुंचा दो यहाँ पे, राइट साइड में देख लो, दोनों को देखो, हाँ यहाँ पे सल्फर का चेंज देखो, यहाँ ऑक्सीडेशन स्टेट देखो, यहाँ कार्बन का ऑक्सीडेशन स्टेट देखो, या नाइट्रोजन का ऑक्सीडेशन स्टेट देखो, तो देख के मालूम तो पड़ ही जाएगा कितना है। हम्म, तो जरा सल्फर का ऑक्सीडेशन स्टेट देखा जाए, देखते हैं। देखो सल्फर का ऑक्सीडेशन स्टेट मैं यही निकालता हूँ। ऑक्सीजन जो है ये हमारी माइनस एट में है और सल्फर को देखो तो ये एक्स है, हम दोनों को जोड़ें और माइनस टू के बराबर कर दें, ये तो केस होता है बिल्कुल। तो मेरे हिसाब से तो सल्फर प्लस सिक्स में आने वाला है, तो सल्फर प्लस सिक्स में आ गया। कार्बन को देखो, ऑक्सीजन जो है वो माइनस टू और तीन ऑक्सीजन मेरे पास हैं, कार्बन के बारे में जानकारी नहीं, आगे माइनस दो चार्ज है तो माइनस दो आ गया। एक्स की value I six minus two that is four, यानी यहाँ जो कार्बन है वो प्लस फोर में बैठा हुआ है। मैं जो कैलकुलेशन कर रहा हूँ इरेज करता जा रहा हूँ, आपकी ज़रूरत हो अगर आपको तो कॉपी कर लीजिए। फिर यहाँ से देखिए, मेरे हिसाब से तो कार्बोनेट और नाइट्रेट में, क्योंकि दोनों में माइनस टू माइनस टू का चार्ज मैंने लगा रखा है इस रिएक्शन के अंदर, तो क्लियर दिखाई देता है कि नाइट्रोजन भी प्लस फोर में ही जाएगा, बिल्कुल सिमिलर, ठीक है ना। अच्छा, तो बहुत सिंपल है, समझना है और कुछ नहीं करना कि अगर मैं ये कहूँ कि change of oxidation number of one sulphur atom कितना हुआ है, तो यहाँ सल्फर कितने में है, ज़ीरो, यहाँ सल्फर का एक एटम कितने में है, छः, तो हम लिखेंगे छः। और फिर n factor of sulphur अगर लिखना हो तो मेरे हिसाब से आएगा बारह। बारह क्यों, एक में छः, मेरे पास कितने सल्फर हैं, लेफ्ट में देखो दो हैं, ठीक, तो हम लिख लेते हैं टू एटम्स, ताकि आपको याद भी रहे। थोड़ा ऊपर करते हैं, स्पेस क्रिएट करते हैं। अब देखो n factor of carbon की बातें करते हैं। N factor of carbon, N factor of carbon जो है वो तो फोर है। फोर कैसे है सर? देखो लेफ्ट साइड में कार्बन दो पर है और राइट साइड में कार्बन प्लस फोर पर है, तो एक एटम में प्लस टू का चेंज आ रहा है। मेरे पास एटम कितने हैं रिएक्टेंट में, दो, तो टू से मल्टीप्लाई करा दो, खत्म। इसी तरह से जब आप n factor निकालोगे ऑफ नाइट्रोजन, तो n factor मैं डायरेक्टली लिख रहा हूँ। अब नाइट्रोजन मेरा माइनस थ्री पे था और राइट साइड में देखो तो प्लस फोर में चला गया है ना, तो माइनस थ्री से प्लस फोर जाने का मतलब हुआ कि वो सेवन का चेंज लेके आ रहा है। माइनस थ्री से प्लस फोर में वो सेवन का चेंज लेके आ रहा है, बड़ा चेंज है।
माइनस थ्री से प्लस फोर, सेवन का चेंज। और कितने एटम मेरे पास? एटम मेरे पास दो नाइट्रोजन के, तो टोटल कितना हुआ बेटा? फोर्टीन। कोई परेशानी इसमें होनी नहीं चाहिए, ध्यान रखें, निकाल लें दोबारा चाहें तो। नाइट्रोजन को गौर से देखें, प्लस फोर में है कि नहीं है, बिल्कुल दिखाई दे रहा है प्लस फोर में, शायद दिखना चाहिए प्लस फोर, है ना, और वहाँ माइनस थ्री है, माइनस थ्री तो तीन जोड़ोगे जीरो पे पहुँचोगे, चार जोड़ोगे तो प्लस फोर पे पहुँचोगे, तो सात का चेंज आया एक में। और हमारे पास कितने हैं? दो, तो मल्टीप्लाई करो। अब तुमसे कोई कहे एन फैक्टर ऑफ कंपाउंड बताओ, या एन फैक्टर कंपाउंड का तो नहीं, N factor of S C N के बारे में अगर आपसे पूछा जाए तो आप क्या करेंगे? सिर्फ इतने पार्ट का हमने निकाला है, बारह प्लस चार प्लस फोर्टीन, जो भी आंसर आए वो आपका आंसर कैलकुलेट करिए, आंसर पाइए, है ना। अब कुछ रिएक्शंस ऐसी जिनको हम बोलते हैं डिसप्रोपोर्शनेट रिएक्शन, पहले भी कर चुके हैं ये बातें, डिसप्रोपोर्शनेट रिएक्शन क्या होती हैं, फिलहाल दोबारा हम उसी पे आने वाले हैं। डिसप्रोपोर्शनेट रिएक्शन वो रिएक्शन होती हैं जिनमें एक ही चीज़ खुद ऑक्सीडाइज भी हो जाए और रिड्यूस भी हो जाए। तो हमारा जो अगला ध्येय है वो ये है कि हम ऐसी चीज़ों के एन फैक्टर निकालें जो कि ऑक्सीडाइज भी हो रही हैं और रिड्यूस भी हो रही हैं ना सेम रिएक्शन, एक ही रिएक्शन में, ठीक। N factor of disproportionate reaction, तो डिसप्रोपोर्शनेट रिएक्शन हमें करनी है और उनके एन फैक्टर के बारे में जानकारी लेनी है। तो आइए ले लेते हैं जानकारी। मान लो कि मेरे पास आई टू था, आई टू से रिएक्शन जो है वो आई माइनस तक गई plus I O three minus तक गई, ऐसी रिएक्शन हो गई, ठीक। मैं पार्ट्स ही लिख रहा हूँ, बस ये समझ लेना। तो देखो जब आई यहाँ से यहाँ जा रहा है तो ये तो फ्री मॉलिक्यूल है, लेफ्ट हैंड साइड पे उसका ऑक्सीडेशन नंबर तो जीरो हो गया, राइट हैंड साइड पे माइनस वन आ गया है, हम्म, और तो रिड्यूस हो रहा है बेसिकली। और यहाँ से यहाँ देखो तो ऑक्सीडेशन स्टेट बढ़ रहा है, ठीक है। फर्स्ट वाला पार्ट रिडक्शन का है, सेकंड वाला पार्ट ऑक्सीडेशन का है आयोडीन के। हम्म, अब देखना क्या चीज़ है, क्या लिख रहा हूँ। इक्विवेलेंट वेट क्या होता है? इक्विवेलेंट वेट होता है molar weight upon N factor होता है। अब equivalent weight of I two कैसे लिखोगे देखना, Equivalent weight of I two कैसे लिखोगे, जो कि प्रोडक्ट में लिखा हुआ है, that is equivalent weight of I two in one plus equivalent weight of I two in two. ये क्या बात हुई? मतलब ये है कि जो भी n फैक्टर हम निकाल रहे हैं, ये अंत में तो इक्विवेलेंट वेट में आके अटका था ना, तभी तो n फैक्टर के पीछे आ रहे हैं। और कभी ऐसा हो जाता था कि n फैक्टर हम या तो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के लिए निकालते थे या रिड्यूसिंग के लिए निकालते थे, पर हमारे पास ऐसी भी तो रिएक्शन आ सकती है ना जिसमें डिस्प्रोपोर्शनेट रिएक्शन जिसको हम जानते हैं, और ये रिएक्शन जो है ऐसी है जिसमें एक ही रिएक्टेंट ऑक्सीडाइज भी हो रहा है और रिड्यूस भी हो रहा है। तो ऐसे में अगर ये पूछा जाए कि ये जो रिएक्टेंट है इन भाई साहब का क्या इक्विवेलेंट वेट होगा, तो आप कैसे जवाब दोगे? आप इक्विवेलेंट वेट में इसका रिडक्शन से n फैक्टर निकाल के लिखोगे तब मॉलिक्यूलर वेट ये इक्विवेलेंट वेट लिखोगे, या इसका ऑक्सीडेशन से n फैक्टर निकालोगे और फिर इक्विवेलेंट वेट लिखोगे, क्या करोगे? तो जो आई टू है, अगर कोई भी रिएक्शन में कोई भी रिएक्टेंट डिस्प्रोपोर्शनेट होता है तो डिस्प्रोपोर्शनेट रिएक्शन में उसका इक्विवेलेंट वेट जो रिडक्शन में है और जो ऑक्सीडेशन में अलग-अलग निकालिए, उनको जोड़ दीजिए, तो जो टोटल इक्विवेलेंट वेट आएगा वो आंसर होगा। हम्म, अब फिलहाल के केस में ऊपर देखें आप रिएक्शन को, तो इस पर्टिकुलर रिएक्शन के केस में मेरे हिसाब से आपको भी दिखाई देगा कि आई टू यहाँ पे तो कहानी ज़ीरो है, और यहाँ कहानी गौर से देखो तो राइट हैंड साइड पे जो वन रिएक्शन है इसमें ये माइनस वन हो जाएगी, आयोडीन माइनस वन में जो चार्ज होता है किसी के ऊपर वही उसका। तो ज़ीरो से लेके वन तक हम जा रहे हैं, तो ज़ीरो से लेके वन का मतलब चेंज कितना आया, वन का। कितने एटम में चेंज आया, एक एटम में वन का चेंज आया। लेकिन यहाँ मेरे पास कितने एटम हैं, दो। तो मैं रिएक्टेंट में चेंज देख रहा हूँ, प्रोडक्ट में चेंज नहीं देख रहा हूँ। रिएक्टेंट में क्या चेंज हो गया वो देख रहा हूँ। तो दो में एक का चेंज, तो एक में कितने का चेंज, आधे का। तो जो चेंज आया वो आधे का आया, ठीक है। हाफ लिख लिया, हाफ लिखा, टू लिखा, सॉरी। देखो गौर से, एक में एक का चेंज तो दो में दो का चेंज, ठीक है ना। ज़ीरो से वन जा रहे हैं, यहाँ देखो ये माइनस वन है और ये ज़ीरो है, तो ज़ीरो से वन जा रहे हैं तो एक एटम में ज़ीरो से वन यानी एक एटम में एक का चेंज। मेरे पास कितने हैं, दो एटम है, तो दो एटम में दो का चेंज। तो मैं यहाँ लिख लेता हूँ चेंज बराबर दो। फिर यहाँ पे चेंज कितना आएगा वो भी देखना पड़ेगा। तो सबसे पहले यहाँ आयोडीन का ऑक्सीडेशन स्टेट तो लिखो। तो आयोडीन का ऑक्सीडेशन स्टेट मान लो एक्स है, ऑक्सीजन का माइनस टू है, और यहाँ तीन ऑक्सीजन मेरे पास हैं बराबर माइनस वन, तो एक्स माइनस सिक्स बराबर माइनस वन, एक्स बराबर सिक्स माइनस वन।
तो अगर एक्स ये आया बेटा आपका प्लस फाइव, मज़ा आ गया। ये तो प्लस फाइव में बैठा हुआ है, बड़ा ऑक्सीडेशन स्टेट बढ़ा लिया इसने। एक आयोडीन का एटम प्लस फाइव में जा रहा है जीरो से, तो एक में चेंज आया पाँच का, तो दो में आएगा दस का। तो आइए देखिए इक्विवेलेंट वेट क्या होता है, मान लो molar weight upon n factor. तो ये जो हिस्सा होगा ये होगा molar weight upon n factor in one, और ये जो हिस्सा होगा ये होगा molar weight upon n factor in two. तो गौर से देखो, जो भी मोलर वेट आयोडीन का होता है मुझे उससे मतलब नहीं है, पहली वाली रिएक्शन में ये, दूसरी वाली रिएक्शन में ये। तो इस डिस्प्रोपोर्शनेट रिएक्शन के अंदर जो equivalent weight of I two लिखा जाएगा वो इन दोनों के समेशन से लिखा जाएगा। चमत्कारी बात है, वरना बच्चे अक्सर गलत करके आते हैं, समझ ही नहीं पाते कि डिस्प्रोपोर्शनेट हो रही है। तो देखना पड़ेगा कि आयोडीन दो जगह तो नहीं बढ़ गया है और दोनों में वो सच में हो रहा है या नहीं हो रहा है, मालूम पड़ेगा तब पता चलेगा, समझे। अब देखो जो इसको सॉल्व करना है तो मेरे हिसाब से एलसीएम देखो तो ट्वेंटी आता है, ट्वेंटी का टेन ही आता है यार, ट्वेंटी क्यों लेना, इसको टेन ही ले लो, ठीक। टेन लेते ही ऊपर आ जाएगा आपका फाइव एम, यहाँ पे आएगा एम, आपका आएगा बेटा सिक्स एम बाई टेन। तो क्लियर देखो आपके पास जो आंसर आएगा that would be M into three by five. इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ M by five by three, ठीक। ये equivalent weight of I two है। ये क्यों कर दिया आपने, अभी बताते हैं क्यों किया। जरा इक्विवेलेंट वेट का फॉर्मूला से याद करो। इक्विवेलेंट वेट बराबर molar mass upon n factor, बिल्कुल सही बात। मोलर मास तो सर एन ही है, ये एम जो लिखा है ये एम ही है, क्या ये n factor आ गया? बिल्कुल सच, यही तो n factor आ गया। n factor oxidation वाले पार्ट का अलग है, रिडक्शन वाले पार्ट का अलग है, लेकिन अगर आप इक्विवेलेंट वेट से लिखने की कोशिश करो तो इक्विवेलेंट वेट लिखने के बाद जो m by N करके जो टर्म आएगा वो n तुम्हारा n factor होगा। तो n factor of disproportionate reaction बराबर फाइव बाई थ्री, जो हमने लिखी, हमेशा फाइव बाई थ्री नहीं होगा पर्टिकुलर रिएक्शन का। तो जब भी कभी डिस्प्रोपोर्शनेट रिएक्शन आए तो उसमें आप डायरेक्टली कोई आंसर नहीं करने वाले हैं। सबसे पहले क्या करेंगे, रिएक्शन लिखेंगे, रिएक्शन में ऑक्सीडेशन नंबर का चेंजेस देखेंगे, चेंज देखने के बाद ऑक्सीडेशन नंबर का चेंज पर मॉलिक्यूल निकालेंगे, इक्विवेलेंट वेट ऑफ रिएक्टेंट लिखेंगे, उसको equivalent weight of reactant in one and equivalent weight of reactant in two, इस तरह से लिखेंगे, दोनों को जोड़ेंगे, है ना, एन वन एन टू की वैल्यू डालेंगे, डालने के बाद उसको एक इक्विवेलेंट तरह का, अ, फॉर्मूला क्रिएट करेंगे, उसमें से जो n factor निकलेगा वो तुम्हारा फाइनल n factor होगा।
ठीक, ज़रा एक और एग्जांपल कर लें तो मन को तसल्ली हो जाएगी कि हाँ भाई मैं सच में आ गया। तो नया एग्जांपल कर लीजिए। देखिए मान लो आपके पास फॉस्फोरस है और ये जा रहा है आपका पी एच थ्री में और H three P O four में, ठीक है। तो फॉस्फोरस दो जगह बट गया, जैसे ही बटेगा दिमाग तुरंत चलना चाहिए कि यार फॉस्फोरस बट चुका है, बट चुका है तो थोड़ा लोचा है, डिस्प्रोपोर्शनेट हो रहा है कि नहीं। तो ये चेक कैसे होगा, तो चेक कैसे होगा कि भाई पता तो चले कि दोनों जगह ऑक्सीडेशन स्टेट क्या है। लेफ्ट हैंड साइड पे तो जीरो ही दिखाई देता है क्योंकि फ्री मॉलिक्यूल है, बिल्कुल सच बात है, फ्री मॉलिक्यूल है। और फॉस्फीन वाली गैस में देखो तो हाइड्रोजन का जो है वो प्लस वन रहने वाला है, फॉस्फोरस से तो बहुत कम इलेक्ट्रोनेगेटिव है और तीन तीन बॉन्ड बने हुए हैं, तो हाइड्रोजन पे plus one plus one plus one, तो फॉस्फोरस पे आ जाएगा माइनस का थ्री, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए इसमें। इधर देखो ये प्लस का थ्री है, फॉस्फोरस का ज़ीरो है और ऑक्सीजन का माइनस एट है और ये ज़ीरो। डायरेक्ट डायरेक्ट कैसे लिख दिया, हाइड्रोजन तीन यार plus one plus one plus one, oxygen minus two चार है, माइनस एट हो गया, उसके बारे में जानकारी नहीं है, ठीक है। तो एक्स की value I eight minus three that is plus five, तो मेरा फॉस्फोरस यहाँ प्लस फाइव में नाच रहा है, बड़ी अच्छी बात है। ज़ीरो से प्लस फाइव, ज़ीरो से माइनस थ्री, तो गौर से देखो पहला वाला पार्ट जो है वो रिडक्शन का है और दूसरा वाला पार्ट जो है वो ऑक्सीडेशन का है। हम्म, क्यों ना चेंज के बारे में चर्चा कर ली जाए, चेंज के लिए कलर भी चेंज करना पड़ेगा, कलर चेंज करते हैं। तो फर्स्ट वाले पार्ट में जो चेंज हम लोग लिखेंगे, गौर से देखो ज़ीरो से माइनस थ्री में तीन का चेंज आ रहा है, यानी एक एटम में तीन का चेंज और चार एटम में बारह का चेंज, ठीक। दूसरा देखो नीचे टू नंबर में, टू नंबर में चेंज लिख लेते हैं। फॉस्फोरस ज़ीरो से जा रहा है फाइव में, यानी पाँच का चेंज एक एटम में। अगर पाँच का चेंज एक एटम में है तो चार में कितने का चेंज होगा, तो ट्वेंटी का होगा, तो एक में बारह, एक में बीस। अब जो भी लिखना हो कैसे लिखोगे, गौर से देखो। Equivalent weight of P four बराबर equivalent weight of P four in one, मैं इरेज करता हूं इस पार्ट को, plus equivalent weight of P four in two, ठीक है। इसको लिखो तो कैसे लिखोगे, इक्विवेलेंट वेट को molar weight upon N factor one में तो n factor बारह आया है, प्लस यहाँ तो n factor twenty आया है। इसको ज़रा सॉल्व करिए, हैं नीचे एलसीएम आएगा बेटा आपका सिक्सटी, यहाँ आएगा आपका फाइव एम, यहाँ आएगा आपका थ्री एम, टोटल आएगा eight M by sixty, two से डिवाइड कर दीजिए फोर और थर्टी, टू से डिवाइड कर दीजिए टू और फिफ्टीन, तो आपका जो आंसर आएगा वो आएगा M by fifteen by two. तो जो यहाँ से n फैक्टर निकल के आता है वो आता है फिफ्टीन बाई टू। जो भी है सिंपल है, आसान है, आई होप समझ आया होगा कैसे अप्लाई करना है तरीके को। पर दिमाग में एक बात बैठा लेना कि अगर आपको दिखा नहीं कि फॉस्फोरस दो हिस्सों में टूट गया, एक बार वो ऑक्सीडाइज हो रहा है, एक बार रिड्यूस हो रहा है, तो सवाल आपके सामने है और नहीं दिख रहा है तो हाथ से फिसल जाएगा। तो नज़र आपको थोड़ी सी पैनी रखनी है, ध्यान रखना है कि इस तरह की रिएक्शंस होती हैं। हुँ? इसके बाद एक चीज़ है जिसको एच टू ओ टू बोलते हैं, अच्छा कंपाउंड है और इसकी खास बात यह है कि न्यूक्लियर रिएक्शंस के दौरान बहुत काम आता है। अब कैसे काम आता है, समय की बात है, पढ़ाऊंगा तो पढ़ा दूंगा। एच टू ओ टू, ठीक, एच टू ओ टू की कुछ प्रॉपर्टीज़ हैं वो पहले डिस्कस कर लेते हैं क्योंकि न्यूक्लियर केमिस्ट्री हमारे सिलेबस का स्कोप नहीं है। वीक रिड्यूसिंग एजेंट भी है ये, और यही आदमी वीक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट भी है। ठीक है, विशेष ध्यान रखना इस बात का, दोनों तरह से काम करता है। देखो कैसे, एच टू ओ टू को थोड़ा सा तोड़ो तो किसमें कन्वर्ट होता है, वाटर में, और ऑक्सीजन निकलती है। और इस रिएक्शन को अगर तुम देखोगे तो एच टू ओ टू दो चीज़ों में टूट रहा है, दोनों में देखो तो डिस्प्रोपोर्शनेट हो रहा है। ठीक, ये हो रहा है। अब देखो कैसे डिस्प्रोपोर्शनेट हो रहा है, समझाते हैं। देखो बेटा, आपके पास ये जो कंपाउंड था ये एच टू ओ टू वाला आदमी, जिसको हम हैवी वाटर के नाम से जानते हैं, तो ये सब नाम भी आपको मालूम होने चाहिए कि हैवी वाटर है, ये है, वो है। ये एक बार जो है ये एच टू ओ में जा रहा था, मुझे अब ये हाफ ओ टू निकल रही है उससे मतलब नहीं, मैं तो सिर्फ इतना पार्ट देख रहा हूँ जिसमें कि वो रिड्यूस हो रहा है। और ऐसे करके ही हमने ऊपर रिएक्शंस लिखी आधी आधी। हम्म? और ऐसे ही एक पार्ट ये है जिसमें एच टू ओ टू तुम्हारा ओ टू में टूट रहा था, हाफ से कोई मतलब नहीं, हम्म? वो तो बैलेंसिंग का पार्ट है। देखें एच टू ओ टू को देखें, यहाँ पर आप जब देखेंगे यहाँ पर तो ये माइनस वन में है। माइनस वन में कैसे है? अरे साफ साफ दिखाई दे रहा है यार माइनस वन में, क्योंकि मैंने आपको पहले ही बताया था A X B Y type का मटेरियल हो तो प्लस वाई यहाँ पे और माइनस एक्स यहाँ पे आता है, तो यहाँ तो टू टू ही है।
तो डिवाइड कर लो, अगर ये कट सकते हैं तो काट लो, माइनस वन माइनस वन पे पहुंच जाएगा। यहाँ पर देखो तो ऑक्सीजन वाटर में तो माइनस टू स्टेट में होती है, तो माइनस वन से minus two oxidation state more negative हुआ, यानी घटा, यानी कि ये फर्स्ट पार्ट जो है वो रिडक्शन का है। कितने का चेंज आया? एक का। कितने में? दो ऑक्सीजन में। दो ऑक्सीजन में, हाँ दो ऑक्सीजन में चेंज आया। अच्छा यहाँ देखो क्या केस है, यहाँ माइनस वन और यहाँ ज़ीरो, तो बेसिकली आप बढ़ गए यार, है ना। सेकंड पार्ट ऑक्सीडाइजिंग हो गया, क्यों? क्योंकि माइनस वन से ज़ीरो चले गए, ऑक्सीडेशन स्टेट बढ़ गया। बढ़ा तो देखो क्या केस आया, समझना आप। n factor क्या आएगा, यहाँ का n factor भी टू आएगा और यहाँ का n factor भी टू आएगा। कारण क्या है कि ऊपर देखो फर्स्ट रिएक्शन में जो रिडक्शन वाली है उसमें माइनस वन से माइनस टू जा रहे हैं, चेंज आ रहा है एक का, कितने में? एक ऑक्सीजन एटम में। हमारे रिएक्टेंट में कितने ऑक्सीजन एटम है? दो, तो एक में एक का चेंज तो दो में दो का चेंज, n factor to आ गया। और चेंज से मतलब है निगेटिव मत लेना इसको, क्योंकि n factor negative और जीरो नहीं होता, ध्यान रखना। हमें सिर्फ उस नंबर से मतलब है जितने का चेंज आया है। ऑक्सीडेशन वाले रिएक्शन में देखो रिएक्टेंट साइड में माइनस वन और प्रोडक्ट साइड में जीरो, ऑक्सीडेशन स्टेट है, तो चेंज कितने का आ रहा है? वन का। कितने ऑक्सीजन एटम में? हम तो पर एटम निकालते हैं भाई इसमें तो, तो एक एटम में, लेकिन रिएक्टेंट में कितने ऑक्सीजन है? दो, तो n factor कितना? दो। अब n factor आया दो। अब वही पुरानी कहानी डिस्प्रोपोर्शनेट रिएक्शन है, तो जो इक्विवेलेंट वेट निकालोगे वो m by two plus m by two यानी कि m by one आ जाएगा, और जो रियल n factor निकलेगा वो वन निकलेगा, यानी कि पूरी रिएक्शन का n factor one आने वाला है। ठीक, तो हम इसको गाढ़ा गाढ़ा लिख लें कि n factor for the reaction is one. तो डिस्प्रोपोर्शनेट रिएक्शन का n factor one है, जबकि ऑक्सीडेशन वाले का टू था और रिडक्शन पार्ट का भी टू था। समझ आया होगा, I hope. Simple है, कुछ खास नहीं है, बहुत बड़ा चमत्कार नहीं है वो। हम्म? यहाँ से n factor का कैलकुलेशन को थोड़ा सा स्टॉप करते हैं, काफ़ी ज़्यादा कर चुके हैं, एग्जॉस्टिवली किया है, कम नहीं किया है, बहुत ज़्यादा एग्जाम्पल करा दिए, और I hope इससे ज़्यादा कराने पे आप भी मतलब परेशान हो जाओगे, डिस्टर्ब हो जाओगे कि क्यों n factor ही निकालना है क्या। और इतना करा दिया है कि अगर इसको दो बार पढ़ लोगे तो शायद कोई ऐसा कंपाउंड नहीं होगा या कोई ऐसी रिएक्शन नहीं होगी जहाँ पर कभी भी n factor पे अटक जाओगे। ये एक डेढ़ लेक्चर अगर आपने देख लिए दो बार तो n factor आपको सपने में भी याद रहेगा। ये बहुत एग्जॉस्टिव कवरेज कराई है बिना किसी एक किताबी एग्जाम्पल के। रिएक्शन आधी आधी लिख लिख के काम कराया ताकि आपको बिल्कुल एग्जैक्ट n factor पे कैसे टूटना है वो आ जाए। जो अपना अगला पार्ट है that is balancing of redox reaction, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आना चाहिए। हम्म?
Balancing of redox reaction. देखिए भाई, बैलेंसिंग ऑफ redox रिएक्शन क्या हो, चीज़ होती है, तो करते हैं बैलेंसिंग ऑफ redox. दो तरह के मीडियम में हम ये काम करेंगे शुरुआत में आज के लेक्चर में। एक एसिडिक मीडियम में redox को बैलेंस करेंगे और बेसिक मीडियम में redox को बैलेंस करेंगे। और दिमाग में ये बात रखेंगे कि एसिडिक मीडियम में redox को सॉल्व करने का तरीका अलग, बैलेंस करने का तरीका अलग, और बेसिक मीडियम में redox को बैलेंस करने का तरीका अलग है। एसिडिक मीडियम वाला ही शायद मेरे हिसाब से फैंटास्टिक तरीका होता है, ज़्यादा वही सवाल आते हैं। बेसिक मीडियम वाली थोड़ी आसान होती है। हम्म? और उसके बाद ये जो स्टैंडर्ड तरीके हैं किताबों में लिखे मिलते हैं सिखाने के बाद, मैं कोशिश करूँगा कि एक ऐसी ट्रिक सिखाऊं जिससे एक स्टेप में या दो स्टेप में आपकी रिएक्शन बैलेंस हो जाए और जो स्टैंडर्ड घटिया घटिया तरीके हैं, रेक्टिफिकेशन वाले तरीके हैं, वो अप्लाई ना करने पड़े, डायरेक्ट आपका आंसर एक बार में आए। तो मैं चाहता हूँ कि पहले तो एक स्टैंडर्ड तरीका सीख ही लें, जो तरीके हैं वो तो कर ही लें, वरना ये ना हो कि जो स्टैंडर्ड तरीका वो नहीं कराया, स्टैंडर्ड तरीके पे भी टूट पड़ो। सबसे पहले क्या करो, एसिडिक मीडियम की बात करो। एसिडिक मीडियम में क्या खेल है वो समझो। एसिडिक मीडियम का खेल बहुत सिंपल है, साधारण कि स्टेप्स हैं, नोट कर लें, मैं नोट करके दे रहा हूं, आप भी इसे छाप लीजिए। Write the half cell reaction, write the half cell reaction first. सबसे पहले हाफ सेल रिएक्शन लिखें, ठीक। हाफ सेल रिएक्शन क्या है? हाफ सेल रिएक्शन कुछ नहीं है, जो पार्ट ऑक्सीडाइज हो रहा है उसको अलग लिखें, जो पार्ट रिड्यूस हो रहा है उसको अलग लिखें। मतलब ऑक्सीडेशन रिएक्शन अलग लिख लें और रिडक्शन रिएक्शन को अलग लिख लें। ये पार्ट्स हैं एक ही रिएक्शन के, मैं भी एग्जांपल में बताऊंगा। हम्म? उसके बाद जब ये आप कर लें कि ऑक्सीडेशन पार्ट अलग और रिडक्शन पार्ट अलग लिखें, तो उसके बाद देखें क्या है। Balance the main atom first. Main atom first, ये मेन एटम है कौन? हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन को छोड़कर जो कुछ भी है वो अपना मेन एटम है। तो उनमें से जिसको मर्जी चाहे, अगर एक दो तीन चार एटम्स और भी हमारे पास, तो जो भी दूसरे हैं ऑक्सीजन हाइड्रोजन को छोड़ के, उनमें से जिस पर भी आप टूट पड़ो वो सब हमारे मेन एटम्स हैं। उनमें से जिसको भी पहले चाहो उसको कर लो। हाइड्रोजन ऑक्सीजन को आखिरी में छूना है, ठीक है। थर्ड पार्ट क्या है, जो थर्ड स्टेप है वो क्या है, लिखें बैलेंस द ऑक्सीजन, तो हाइड्रोजन को आखिरी में छूना है, ठीक है ना। बैलेंस द oxygen by adding water molecule. Oxygen को ऑक्सीजन ऐड, ऐड नहीं करती, ऑक्सीजन अगर आपको बैलेंस करना है तो वाटर मॉलिक्यूल ऐड करना है। बाय एडिंग वाटर मॉलिक्यूल, आपने वाटर मॉलिक्यूल ऐड कर दिया, ठीक। अब ऑक्सीजन बैलेंस हो गई। ऑक्सीजन बैलेंस होने के बाद आपका हाइड्रोजन बचता है, तो balance the hydrogen by adding H plus ion. ये तो तकलीफ वाली बात है यार, H प्लस आयन को ऐड करा रहे हो, हाँ कराना पड़ेगा। अच्छा, अगर H प्लस आयन आ गया तो चार्ज बैलेंस नहीं रहेगा, चार्ज बैलेंस नहीं रहेगा तो चार्ज के बारे में बात कर लेते हैं, है ना। ये चार नंबर था, ये पाँच नंबर है। पाँच नंबर है कि balance the charge, balance the charge by adding electrons, ठीक। अब जब इलेक्ट्रॉन आपने ऐड कर दिए तो आपकी रिएक्शन तो पूरी थी, उसको आपने दो हिस्सों में तोड़ा था, एक ऑक्सीडेशन में और एक रिडक्शन में। तो रिडक्शन में तोड़ा, ऑक्सीडेशन में तोड़ा, तो किसी एक जगह पे हो सकता है आपका चार्ज बैलेंस ना हो और उसमें आपने इलेक्ट्रॉन को ऐड करा दिया, पर दोनों तरफ इलेक्ट्रॉन्स बराबर आने चाहिए। तो अगर ऐसा हो जाएगा तो फिर आखिरी में आपको इलेक्ट्रॉन की बैलेंसिंग करानी पड़ेगी। तो लास्ट जो रूल है वो ये है, या लास्ट स्टेप जो बैलेंसिंग का वो ये है कि balance the electrons in both half cell reaction. ध्यान रखें, हाफ सेल रिएक्शन जो है वो कुछ नहीं है, एक ही रिएक्शन में ऑक्सीडेशन रिडक्शन दोनों हो रहे हैं, तभी तो हम REDOX बोल रहे हैं। उस ऑक्सीडेशन पार्ट को अलग और रिडक्शन पार्ट को अलग लिखना हाफ सेल रिएक्शन लिखना कहलाता है। एक बार दोबारा से मैं बोल दूं कि जो हम स्टोरी पढ़ रहे हैं वो फिलहाल एसिडिक मीडियम में REDOX रिएक्शन की बैलेंसिंग की है। तो बेसिक मीडियम के सवालों को इस तरीके से नहीं करेंगे, बेसिक मीडियम के सवाल अलग मेथड से किए जाएंगे और जो अलग मेथड से किए जाएंगे वो बाद में सिखाया जाएगा, पहले एसिडिक मीडियम में कर लें। पहला स्टेप क्या है, रिवाइज करें। सबसे पहले तो ऑक्सीडेशन और रिडक्शन पार्ट को पहचानें कि किस चीज़ का ऑक्सीडेशन किस चीज़ का रिडक्शन हो रहा है, तो ऑक्सीडेशन रिडक्शन को पहचानें। उसके बाद ऑक्सीडेशन पार्ट को अलग लिख लें, रिडक्शन पार्ट को अलग लिख लें, ठीक। उसमें डरने की जरूरत नहीं कि रिएक्शन टूट गई, वो बाद में जोड़नी है। हम्म? और उसके बाद अगली कहानी क्या है कि जब आप ये लिख लें, हाफ रिएक्शन लिख लें, तो हाफ रिएक्शन में दोनों ही रिएक्शंस में जो मेन एटम है उसको आप बैलेंस कर लीजिए। मेन एटम बैलेंस करने के बाद मेन एटम है कौन? ऑक्सीजन हाइड्रोजन को छोड़ के जो कुछ भी है वो मेन एटम है। उनमें से जिसको चाहे उसको पहले बैलेंस कर लें, जिसको चाहे उसको बाद में बैलेंस करें, कोई दिक्कत नहीं।
मेन एटम बैलेंस होने के बाद आप ऑक्सीजन पे आए। ऑक्सीजन बैलेंस ना हो तो जहाँ भी ऑक्सीजन कम हो उसको बैलेंस करने के लिए वाटर मॉलिक्यूल ऐड कर दीजिए। वाटर मॉलिक्यूल ऐड करने में तो सर हाइड्रोजन भी ऐड हो रहा है, तो हाइड्रोजन बढ़ जाएगा या घट जाएगा, ऐसा कुछ हो जाएगा। तो जब ऑक्सीजन बैलेंस हो जाए वाटर मॉलिक्यूल ऐड होने के बाद, तो जितना भी चेंज इन हाइड्रोजन आया है उस चेंज इन हाइड्रोजन को H plus ion add करके बैलेंस कर लीजिए। Sir H plus ion add करेंगे हाइड्रोजन तो बैलेंस हो जाएगा, लेकिन आयन में लोचा आ जाएगा क्योंकि चार्ज बदल जाएगा आयन ऐड करने से। तो अगर चार्ज बदल जाए तो चार्ज को बैलेंस अगले स्टेप में कर लीजिए इलेक्ट्रॉन ऐड करके। अगर इलेक्ट्रॉन किसी एक रिएक्शन में ऐड हुआ, किसी एक में नहीं ऐड हुआ, तो इलेक्ट्रॉन्स बैलेंस नहीं रहेंगे। तो पहले चार्ज बैलेंस करो इलेक्ट्रॉन ऐड करके, फिर इलेक्ट्रॉन का देखा जाएगा। जब इलेक्ट्रॉन कर लिए, चार्ज बैलेंस कर लिया इलेक्ट्रॉन से, तो लास्ट स्टेप ये है कि दोनों हाफ सेल रिएक्शन में इलेक्ट्रॉन को बैलेंस कर लीजिए। ठीक है, ये तरीका है रिएक्शन को बैलेंस करने का। अब रिएक्शन को बैलेंस करने के तरीके के बाद एग्जाम्पल देखें। रिएक्शन हमारी है K M N O four plus H two C two O four plus H two S O four gives you K2SO4 plus MnSO4 plus CO2 plus H2O। ये रिएक्शन है और इसको हमें बैलेंस करना है। हाँ भाई बैलेंस करें। सबसे पहली क्या बात थी कि हाफ सेल रिएक्शन लिखनी थी। हाफ सेल रिएक्शन लिखने का मतलब कि हमें ऑक्सीडेशन पार्ट को अलग लिखना था और रिडक्शन पार्ट को अलग लिखना था। तो पहचानो कि किसका ऑक्सीडेशन और किसका रिडक्शन हो रहा है, तो पहचानना तो सबसे पहले ज़रूरी है। तो पहचाना कैसे जाए? पहचाना ऐसे जाए कि जरा कार्बोनिक एसिड को आप देखिए, C H two C two O four को, carbonic acid, sorry carbonic acid बोल दिया। देखो जरा इसको, क्या है ये? ये ऑक्सैलिक एसिड है, ठीक है ना। तो ऑक्सैलिक एसिड को पहचानो, कहाँ पहुंचा ये? कार्बन डाइऑक्साइड में देखिए आप, और यहाँ देखिए, मेरे हिसाब से कार्बन को आप ऑक्सीडाइज होता हुआ पाएंगे। हम्म, कार्बन को ऑक्सीडाइज होता हुआ पाएंगे। देखें कैसे, जब CO2 बन गया है तो कार्बन जो है वो प्लस फोर स्टेट में है, क्योंकि ऑक्सीजन माइनस फोर हो चुकी है। ऑक्सीजन माइनस टू और टू ऑक्सीजन तो प्लस माइनस फोर, तो कार्बन यहाँ पर जो है वो प्लस फोर स्टेट में है। और जरा H two C two O four की चर्चा करो, ये प्लस टू है, ये माइनस एट है, ये टू इंटू एक्स है, सबको जोड़ दो, जीरो के बराबर कर दो, तो टू एक्स बराबर eight minus two, this is six, X की वैल्यू आई थ्री। ओहो हो, ऑक्सीडाइज हो रहा है, बिल्कुल ऑक्सीडाइज हो रहा है।
ठीक है ना, तभी तो पहले कहा था एक नज़र से ही दिख जाता है कि वो क्या है, आदत में आना चाहिए, थोड़ी बहुत कैलकुलेशन होनी चाहिए। तो हम ऑक्सीडेशन पार्ट को लिखें कि H two C two O four से जो हमारे पास बन रहा है वो है बेटा आपका सी ओ टू। ठीक, अब नीचे वाले पार्ट में आ जाइए, H two S O four को छोड़ दीजिए, उसमें कुछ भी नहीं हो रहा है, ठीक है ना। के एम एन ओ फोर को देखिए, आपका जो के एम एन ओ फोर है, this is converting into M N S O four. तो एम एन का ऑक्सीडेशन स्टेट चेंज हो रहा है कॉमन सेंस से, है ना, बदल गया है, बढ़िया बदल गया है तो बहुत ही अच्छी बात है। जरा हाफ सेल रिएक्शन लिख ली, पहली चीज़ ये हो गई। अब हमें मेन एटम को बैलेंस करना है, ऑक्सीजन हाइड्रोजन को छोड़ के जो कुछ भी है मेन एटम है। तो जरा ऑक्सीडेशन पार्ट में देखो मेन एटम कौन है, वो तो सर हमारा बढ़िया सुंदर कार्बन है। कार्बन लेफ्ट में कितने हैं, दो, तो राइट में भी कितने होने चाहिए, दो। तो मेन एटम बैलेंस हो गए। अब मेन एटम बैलेंस हो गए, जरा नीचे वाली रिएक्शन में भी मेन एटम बैलेंस कर लो, K M N O four M N S O four. तो मेरे हिसाब से कुछ दिखाई देता होगा कि एम एन में तो कोई लोचा नहीं है, एम एन में कोई लोचा नहीं है, लेकिन वहाँ पर सल्फर की प्रॉब्लम है और राइट साइड में देखो तो के की प्रॉब्लम है। तो मेरे हिसाब से यहाँ पे के प्लस ऐड कर लेना चाहिए, ठीक है ना, के प्लस ऐड कर लेना चाहिए। और यहाँ पे एस ओ फोर है और यहाँ पे तो कोई एस ओ फोर नहीं है, तो अगर नहीं है तो यहाँ पे S O four minus minus को आप बैलेंस कर लीजिए। आपने बैलेंस कर लिया, अच्छा लगा आपको, ठीक, समझना इस बात को। मेन आइटम की बातें हो रही हैं, तो मैंने सल्फेट को ऐड कर लिया। अब गौर से देखो, मेन आइटम हो गए, हो गए। अब ऊपर देखो, ऊपर वाली रिएक्शन, ऊपर वाली रिएक्शन में अगला स्टेप ये था कि अब मेन एटम बैलेंस हो गया तो ऑक्सीजन पे आओ। जैसे ही ऑक्सीजन की बात आएगी तो ऑक्सीजन बैलेंस है या नहीं है पता करो। तो देखो यहाँ पे चार, यहाँ पे भी चार, तो ऑक्सीजन बैलेंस है, यहाँ वाटर जोड़ने की ज़रूरत नहीं है। जरा नीचे ऑक्सीजन को बैलेंस करने की कोशिश करो तो नीचे ऑक्सीजन बैलेंस नहीं होगा। हम्म, आपके पास S O four, S O four balance हो चुके हैं, तो चार ऑक्सीजन बची हुई है। जितने ऑक्सीजन कम हो उतने ही वाटर मॉलिक्यूल ऐड कर दीजिए। हमने वाटर मॉलिक्यूल ऐड कर दिए। वाटर मॉलिक्यूल ऐड करते ही राइट हैंड साइड पे आठ हाइड्रोजन बढ़ गए। जैसे ही आठ हाइड्रोजन बढ़ गए, वैसे लेफ्ट हैंड साइड पे हमने eight H plus ion add कर दिए। और ऊपर भी देख लो जरा, यहाँ पे दो एच प्लस है, यहाँ पे कोई एच प्लस नहीं, तो मुझे भी यहाँ टू एच प्लस ऐड करना चाहिए, तो ये भी ऐड कर दिया। जैसे ही एच प्लस ऐड किया तो इस रिएक्शन में लेफ्ट हैंड साइड पे चार्ज जीरो है और राइट हैंड साइड पे चार्ज प्लस है, है ना, और दो प्लस हो गया क्योंकि दो हाइड्रोजन है, तो मुझे दो इलेक्ट्रॉन ऐड करने चाहिए, हमने दो इलेक्ट्रॉन ऐड कर लिए।
जरा यहाँ देखो राइट हैंड साइड पे कितना प्लस है, राइट हैंड साइड पे एक प्लस है, ठीक। लेफ्ट हैंड साइड में कितना है, ये तो सर माइनस टू है, और ये कितने हैं, आठ प्लस हैं, आठ प्लस और दो माइनस तो बचा छः प्लस, छः प्लस और यहाँ एक प्लस तो उधर जाएगा तो माइनस हो जाएगा, तो पाँच प्लस, पाँच प्लस का मतलब हो गया कि पाँच इलेक्ट्रॉन मुझे इस तरफ ऐड करने हैं, पाँच इलेक्ट्रॉन, समझे ना। ये जो के प्लस राइट साइड में जब उसको लेफ्ट में लेके जाओगे तो वो प्लस जो है घट जाएगा, तो पाँच प्लस बचेंगे, पाँच प्लस को न्यूट्रलाइज कौन करेगा, वो तो पाँच इलेक्ट्रॉन ही कर सकते हैं। सारा काम हो गया। अब जो इलेक्ट्रॉन्स हैं उनको बैलेंस करने की बात है। हमने सबसे पहले क्या किया, मेन एटम बैलेंस किया, हाफ रिएक्शन लिखी, हाफ रिएक्शन लिखने के बाद मेन एटम बैलेंस किया, ऊपर भी नीचे भी। मेन एटम बैलेंस करने के बाद हमने ऑक्सीजन बैलेंस किया वाटर मॉलिक्यूल जोड़ के, वाटर मॉलिक्यूल ऐड करते ही हमारे पास हाइड्रोजन बदले, हाइड्रोजन बैलेंस किया एच प्लस जोड़ के, एच प्लस जोड़ते ही हमने तुरंत इलेक्ट्रॉन जोड़ करके उसके चार्ज बैलेंस कर लिए। अब बात आती है कि दोनों रिएक्शंस में इलेक्ट्रॉन को बैलेंस किया जाए, कि दोनों हाफ रिएक्शन में इलेक्ट्रॉनों की संख्या बराबर होनी चाहिए, ये मतलब है। यहाँ इलेक्ट्रॉन कितने ऐड किए हैं, पाँच, यहाँ इलेक्ट्रॉन कितने हैं, दो, तो दोनों में बराबर करने के लिए क्या करें, एलसीएम ले लें। अरे एलसीएम से बढ़िया कि यहाँ पे पाँच का मल्टीप्लाई करा लो और यहाँ पे दो का मल्टीप्लाई करा लो, ठीक। जैसे ही आप ये काम करोगे तो जो फर्स्ट पार्ट है आपकी रिएक्शन का और जो सेकंड पार्ट है आपकी रिएक्शन का, आप इसको बोलो पार्ट वन और इसको बोलो आप पार्ट टू, आप पार्ट वन और पार्ट टू को ऐड करा दो, ये दोनों से मल्टीप्लाई करा के, है ना, टू से मल्टीप्लाई नीचे वाला और फाइव से मल्टीप्लाई ऊपर वाला करा के ऐड करा दो। ऐड कराते ही देखो क्या आएगा, five H two C two O four, two है भाई, six H plus plus two S O four minus two plus two K M N O four, and this gives you ten carbon dioxide plus two M N S O four. आप देखो मल्टीप्लाई करो, मल्टीप्लाई करने के बाद ये चीज़ें लिखते जा रहा हूँ, इसको वेरीफाई करना। Two K plus plus eight H two O, ठीक है। अब देखो गौर से, सारा कमाल हो गया, मज़ा भी आ गया। अब लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड में अगर अभी भी मेरा मन हो कि मान लो मैं अपनी मर्जी से कोई हाइड्रोजन गैस जोड़ दूं तो जोड़ सकता हूँ, सल्फेट आयन जोड़ दूं जोड़ सकता हूँ, नाइट्रेट आयन जोड़ दूं जोड़ सकता हूँ, मगर दोनों तरफ दोनों तरफ से कट जाएंगी बेसिकली, मतलब ये। और उल जलूल तो हम काम करते भी नहीं। गौर से देखो, एक छोटी सी चीज़ इस रिएक्शन में आ रही है, क्या कि ये दो हैं सल्फेट आयन और ये छः हैं। अगर कुछ ऐसा चमत्कार हो जाए कि H two S O four type की चीज़ बन जाए तो मज़ा आ जाए। H two S O four, एक एस ओ फोर पे दो एच लगते हैं, तो दो एस ओ फोर पे चार एच लगेंगे, मेरे पास छः एच हैं।
यानी तीन एस ओ फोर होते मजा आ जाती। तो मैं अपनी मर्जी से यहाँ पे एक और S O four minus two जोड़ लूँ तो बात बन जाएगी, बिल्कुल बन जाएगी। तो राइट हैंड साइड पे भी S O four minus two जोड़ लूँ तो बैलेंसिंग भी नहीं बिगड़ेगी, बिल्कुल नहीं बिगड़ेगी। तो ये वो पार्ट है जो हम अपने मन से ऐड कर रहे हैं ताकि आप इस रिएक्शन को अच्छे लहजे में लिख पाएँ। ठीक, अब बैलेंस्ड इक्वेशन देखो क्या है final, that is two K M N O four plus five H two C two O four plus three H two S O four, भाई थ्री बना लिया हम लोगों ने जानबूझ के, है ना। राइट साइड में के टू एस ओ फोर, गौर से देखो क्या हुआ। अब ये जो we add S O four minus two और ये टू के प्लस जो अकेला घूम रहा था, ये के टू एस ओ फोर नहीं बना लेंगे, बना लेंगे, तो के टू एस ओ फोर बन गया, plus two M N S O four, ठीक, उसके बाद टेन सी ओ टू निकल गई, plus eight H two O आ गई। ये आपका फाइनल बैलेंस्ड रिएक्शन का आंसर है। तो टीप लीजिए, कर लीजिए इस रिएक्शन की बैलेंसिंग के नियमों को और बैलेंस होते हुए इसके पूरे प्रोसीजर को दो बार देखिए और खुद से कीजिए। जब तक खुद से नहीं करेंगे नहीं आएगा। और ध्यान रखें, दो बार नहीं देखेंगे तो कंफ्यूजन बना रहेगा। और सभी भ्रमों को छोड़ दीजिए कि एक बार में किसी को चीज़ आ जाती है, किसी को नहीं आती। मेहनत करने से, रिपीट करने से चीज़ें आती हैं। रिपीट करिए, दिलो दिमाग में बस जाएगी। ठीक है, तो ये आपकी बैलेंसिंग थी। अगर आपको देखना है दोबारा से दोबारा देख लीजिए। Acidic medium, half cell reaction लिखी, मेन एटम बैलेंस किया, उसके बाद ऑक्सीजन बैलेंस किया, वाटर मॉलिक्यूल जोड़ के, उसके बाद हाइड्रोजन बैलेंस किया, एच प्लस जोड़ के, फिर चार्ज बैलेंस किया, इलेक्ट्रॉन जोड़ के, बाद में इलेक्ट्रॉन बैलेंस किया, ऊपर नीचे नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स का मल्टीप्लिकेशन करा के फिर दोनों हाफ सेल रिएक्शन को ऐड कर दिया। दोनों हाफ सेल रिएक्शन को ऐड करने के बाद जो भी हमारे पास बन के आ रहा था, ठीक है, अगर कोई ऐसी चीज़ है जैसे हमारे इस रिएक्शन के अंदर H two S O four नहीं बन पा रहा था, है ना, एस ओ फोर की कमी थी, तो हम अपनी मर्जी से एस ओ फोर जोड़ देते हैं और दोनों तरफ जोड़ देते हैं ताकि रिएक्शन की बैलेंसिंग में कोई एरर ना आए। और हम देखते हैं यहाँ के प्लस भी अकेला तड़प रहा था, तो उस के प्लस के लिए भी तो एस ओ फोर आ गया, और जैसे ही वहाँ एस ओ फोर आया तो उसने के टू एस ओ फोर बना लिया। तो ये बैलेंस्ड रिएक्शन है। ठीक है, इसके बाद इसी रिएक्शन को मेरे हिसाब से अब हमें करना चाहिए बेसिक मीडियम में। हम्म, तो बेसिक मीडियम कर लेते हैं। बेसिक मीडियम की चर्चा, आओ भाई बेसिक मीडियम देखो।
बेसिक मीडियम के भी कुछ नियम हैं। नियम वही हैं, सबसे पहले तो हाफ सेल रिएक्शन लिखनी है। अच्छा, हाफ सेल सब में लिखनी है, हाँ बिल्कुल वैसे ही करनी है। उसके बाद जो नियम है मैं लिख के पहले देता हूँ, बाद में इसको आपको कर करके समझाता हूँ। पहले आपके लिए थ्योरी कंप्लीट कर दूँ। Balance the given half cell reaction, example के तौर पे समझाता हूँ आपको। जो भी हाफ सेल रिएक्शन दी हुई है बेसिक मीडियम में, हाफ सेल रिएक्शन का मतलब क्या है कि जो भी आपको, अ, REDOX दे रखी है उसमें हाफ सेल रिएक्शन लिखिए, लिखने के बाद हाफ सेल रिएक्शन को बैलेंस करिए। कैसे बैलेंस करेंगे? Add O H minus ion equal to the number of H plus ion. इससे क्या होगा, वाटर मॉलिक्यूल बन जाएगा, ठीक। और ये जो ओ एच, अ, माइनस आयन आप ऐड कर रहे हैं, ये आप दोनों तरफ करें, both sides, and combine H plus and O H minus to form water, ऐसे लिख लो। तो जो भी हाफ सेल रिएक्शन होगी बैलेंस हो जाएगी। तो मैं आपको हाफ सेल रिएक्शन से ही दिखा रहा हूँ क्योंकि बहुत ज़्यादा समय नहीं लेना है इसमें, तो मैं आपको हाफ सेल रिएक्शन से ही दिखा रहा हूँ। जैसे मान लो एक हाफ सेल रिएक्शन आपके पास लिखी हुई है ये, और ये कहानी बेसिक मीडियम में चल रही है। S O four minus two यहाँ आ गए, ठीक है। इसको आपको बैलेंस करना है, तो बैलेंस करने के लिए क्या करें, ओ एच माइनस आयन लगाएँ एच प्लस के बराबर के नंबर में, और उसके बाद काम हो जाएगा। जरा देखें क्या स्टोरी हो सकती है क्या नहीं हो सकती है। बैलेंस करेंगे, बिल्कुल करना चाहिए। देखो सबसे पहले तो बैलेंस करो जैसे पहले हम लोगों ने बैलेंस किया था। हाफ सेल रिएक्शन है तो मेन एटम को सबसे पहले काम करना है। तो मेन एटम कौन है? मेन एटम अपना मेरे हिसाब से तो सल्फर है। सल्फर को बैलेंस करें, सल्फर को बैलेंस करते हैं यहाँ पे टू आ जाना चाहिए, हमने टू लिख दिया। टू लिखते ही ऑक्सीजन को देखो तो लेफ्ट में तीन और राइट में आठ, तो अंतर आया पाँच का। कहाँ कम है? लेफ्ट में। तो लेफ्ट में बैलेंस करने के लिए क्या करेंगे, वाटर जोड़ेंगे जैसे पहले जोड़ते थे। कितने? इतने। इतने जोड़ते ही क्या आया, हाइड्रोजन किधर ज़्यादा हो गए? लेफ्ट में। कितने हो गए? दस। तो राइट में कितने हाइड्रोजन जोड़ने चाहिए? टेन। तो यानी हाइड्रोजन को बैलेंस करने का क्या तरीका था, टेन एच प्लस। और जैसे ही टेन एच प्लस आ जाएं, अच्छा एच प्लस आ गए, अब इसके बाद चार्ज देखो लेफ्ट में कितना, माइनस दो, और राइट में कितना, माइनस दो, और फिर ये दस बार प्लस। अगर दस प्लस है तो इसका मतलब ये है कि राइट में अगर आप चार्जेस को देखें तो रिएक्शन की शुरुआत में कुछ भी दिया था, यहाँ पर दस प्लस हैं और दो माइनस हैं, यानी कि आठ इलेक्ट्रॉन यहाँ जुड़ जाने चाहिए।
चार्जेस को क्योंकि मेंटेन रखना है, जितने चार्ज थे उतने चार्ज रहने चाहिए, ना कम ना ज़्यादा। तो जितने पहले से गिवन थे दोनों तरफ माइनस टू माइनस टू वो होना चाहिए, ठीक। अच्छा अब देखो total charge of reaction is conserved, ऐसा कुछ है, सारा कुछ हो गया, हो गया। अब जितने H plus हैं उतने ही दोनों तरफ OH जोड़ दो, तो ये OH माइनस आपने जोड़े और 10 लगा दिया आपने, हैं 10 मॉलिक्यूल आपने यूज कर लिए। और फिर यहाँ भी तो जोड़ोगे टेन ओ एच माइनस जोड़ दिया आपने, इसको और इसको कंबाइन कर दो और कंबाइन करके क्या बना दो, एच टू ओ। ध्यान रखना कि इसमें जो हाफ सेल रिएक्शन बैलेंसिंग का केस है, जो मैंने पहले बैलेंस कर दिया इस रिएक्शन में, वो बिल्कुल वैसे ही होगा जैसे एसिडिक मीडियम में था ना। Balance the main reaction first, balance the main atom, उसके बाद जो ऑक्सीजन है उसको वाटर से, फिर हाइड्रोजन को एच प्लस से, फिर चार्ज को इलेक्ट्रॉन से, जो बैलेंसिंग कर रहे थे वैसे ही करनी है, ठीक है ना। ध्यान रखें इस बात को। मैं इसको थोड़ा सा ऊपर करता हूँ, आप देखो तो यहाँ पे आया बेटा आपके पास ten O H minus plus five H two O plus S two O three minus two, जिससे हमारे पास two S O four minus two बन रहा था। ये दोनों मिलके बेटा आपके पास टेन एच टू ओ बना देंगे और आठ इलेक्ट्रॉन आपके पास बचे रह जाएँगे। आप इस फाइव एच टू ओ को इस साइड ले आओ तो ten O H minus plus S two O three की पावर चार्ज उसके ऊपर माइनस टू है, है doubly negative, two S O four minus two, पाँच पाँच वाटर मॉलिक्यूल इधर आके माइनस हो जाएँगे, माइनस होंगे तो बेटा बनेगा five H two O plus eight electrons. और ये जो रिएक्शन आप फाइनल आई आपके पास, ये बैलेंस्ड रिएक्शन है। तो कोई नया चमत्कार नहीं है असल में। जहाँ तक हाफ सेल रिएक्शन को बैलेंस करने का तरीका है वो एसिडिक मीडियम जैसा ही है, और एसिडिक मीडियम की तरह ही आप बैलेंस करते चले आइए। पर अगर आपकी रिएक्शन बेसिक मीडियम में हो रही है तो पुराने तरीकों को अप्लाई करने के बाद भी आप शायद हाइड्रोजन को बैलेंस नहीं कर पाएँगे, ठीक है ना। ध्यान रखिए इस बात को। और जो H plus बचा रह जाएगा उस H plus को बैलेंस नहीं कर पाएँगे। तो जब भी कभी बेसिक मीडियम हो और H plus बचा रह जाए तो उस H plus के लिए आपको जुगाड़ करना है OH का, जबकि पहले रिएक्शन में जो H plus बचा रह गया था उसके लिए हमने जुगाड़ किया था S O four minus two का, ठीक है, सल्फर को बैलेंस किया था ना। यहाँ पर जब बेसिक मीडियम होगा तो तरीके वही रहेंगे जैसे हमने एसिडिक मीडियम के रखे थे, पर उसके बाद एक नया स्टेप ऐड हो जाएगा कि पुराने तरीकों को फॉलो करिए, फॉलो करने के बाद जितने H plus बच जाएँ उतने ही OH माइनस आयन आप दोनों तरफ जोड़ दीजिए।
और जहाँ भी H plus और OH माइनस कंबाइन होकर वाटर फॉर्म कर सकते हैं, वहाँ पे आप H plus और OH को कंबाइन करके वाटर फॉर्म कर दीजिए, रिएक्शन बैलेंस्ड। ठीक, तो final reaction is balanced reaction. इसके बाद मैंने आपको कहा था एक शॉर्ट ट्रिक आपको ज़रूर बताऊँगा सॉल्व करने की। तो इन रिएक्शंस को आप बैलेंस करिएगा। फिलहाल तो समय है शॉर्ट ट्रिक का। तो देखिए लेक्चर कंक्लूड होने वाला है, इसलिए शॉर्ट ट्रिक आखिरी पार्ट है। मैं चाहता भी हूँ कि शॉर्ट ट्रिक सिखाऊं, क्योंकि इतने लंबे लंबे मेथड्स मेसी होते हैं। शॉर्ट ट्रिक, शॉर्ट ट्रिक क्या है देखो, शॉर्ट ट्रिक है I T U S method. इसकी टोपी उसके सर है, ऐसा है देखो, इसकी टोपी उसके सर क्या होती है समझो, देखता हूँ। जैसे आपके लिए रिएक्शन लिखी हुई N H three plus O two gives, ये क्या लिख दिया, एन लिखना है फोर लिख दिया, N O plus H two O. ठीक है, अब देखो गौर से, नाइट्रोजन को देखो जरा, यहाँ पे माइनस थ्री में है, यहाँ नाइट्रोजन को देखो राइट हैंड साइड पे प्लस टू में है, तो इसको देखो इसमें चेंज कितने का आ रहा है, तो मेरे हिसाब से माइनस थ्री से प्लस टू के मतलब हुआ पाँच का चेंज, एक एक एटम है तो जो चेंज आ रहा है वो प्लस फाइव का है। अच्छा, ऑक्सीजन को देखो यहाँ पे तो जीरो पे है, और यहाँ से ऑक्सीजन को देखो तो माइनस टू पे है, तो चेंज कितने का आ रहा है, टू का, नहीं नहीं टू का नहीं, फोर का चेंज आ रहा है। फोर का कैसे आ रहा है, एक एटम में टू का चेंज है, ऑक्सीजन दो एटम है मेरे पास रिएक्टेंट में, तो चार का चेंज आ रहा है। हम्म, तो जो इसकी टोपी उसके सर में, जो ये टोपी है, ये टोपी basically change in oxidation number है, ध्यान रखें, चेंज इन ऑक्सीडेशन नंबर, और ऑक्सीडेशन नंबर नहीं पर मॉलिक्यूल। तो ये तो आपने n फैक्टर बताया था, हाँ n फैक्टर का ही केस है, change in oxidation number per molecule, यानी n फैक्टर जो है वही हमारी टोपी है। तो किसकी टोपी किसके सर पहनानी है, गौर से देखो, नाइट्रोजन की टोपी कितनी है, यानी नाइट्रोजन का n फैक्टर कितना है, पाँच, उसके सर यानी दूसरे वाले के सर पकड़ा दीजिए इसको। ऑक्सीजन की टोपी कितनी, चार, किसको पहनानी है, अमोनिया को। बात खत्म। नाइट्रोजन बैलेंस करिए, राइट में चार हो गए। ऑक्सीजन बैलेंस करिए, हाइड्रोजन को बैलेंस करिए, नाइट्रोजन को बैलेंस करिए, ऑक्सीजन को बैलेंस करिए, देखो क्या क्या हुआ। तो ये दस है, इधर चार, तो बचे छः, तो ऑक्सीजन बैलेंस करिए छः हो गए। अब देखो सब बैलेंस है।
ठीक, रिएक्शन एक मिनट में बैलेंस, हाफ सेल रिएक्शन नहीं लिखनी है, मेन एटम को बैलेंस नहीं करना है, ऑक्सीजन को बैलेंस नहीं करना है, वाटर ऐड नहीं करना है, एच प्लस ऐड नहीं करना है, इलेक्ट्रॉन ऐड नहीं करना है, इलेक्ट्रॉन को बैलेंस नहीं करना है, बेसिक मीडियम हो जाए तो एच प्लस के बराबर ओ एच ऐड दोनों तरफ करके वाटर फॉर्म नहीं करना, कुछ ड्रामा नहीं करना, सीधी सीधी बैलेंसिंग। हम्म, और एग्जाम्पल करेंगे, बिल्कुल करेंगे। नया एग्जाम्पल देखें, जैसे आपको रिएक्शन दी गई F E two O three और इससे आपकी रिएक्शन कराई गई वी ओ की, वेनेडियम ऑक्साइड, इससे आपका बन के आया F E O plus V two O five, ये बन के आया। तो क्या करें, जरा आयरन को देखें तो ये प्लस थ्री में होगा, ऑक्सीजन माइनस टू में होगा, ए एक्स प्लस बी वाई वाला फॉर्मेट है ना, ए एक्स बी वाई वाला। और यहाँ ऑक्सीजन को देखें तो ये प्लस टू में है और ये माइनस टू में है, ठीक है। वेनेडियम को देखो, यहाँ तो ये प्लस टू में है, ये भाई साहब माइनस टू में है। और यहाँ देखो तो ऑक्सीजन माइनस टू में होना चाहिए और माइनस टू में होने की वजह से ये टोटल बनेगा बेटा प्लस का टेन और ये बनेगा टू इंटू एक्स बराबर जीरो, तो एक्स की वैल्यू आएगी बेटा माइनस फाइव, सॉरी ये होगा माइनस में तो ये आएगा प्लस फाइव, तो वेनेडियम हमारा प्लस फाइव में आएगा, ठीक है। आप देखो आयरन को कहीं पहुंचाओ, आयरन को देखो कहाँ से कहाँ पहुंचा, आयरन प्लस थ्री से प्लस टू में पहुंचा, यानी एक का चेंज एक एटम में, तो मेरे पास टोटल चेंज कितना आया, दो। वेनेडियम को देखो टू से पहुंचा फाइव में, तो चेंज कितने का आया, थ्री का। दो से मल्टीप्लाई क्यों नहीं कर रहे हो, अरे रिएक्टेंट में कितने हैं, एक, तो रिएक्टेंट से मतलब है, क्योंकि हम चेंज तो रिएक्टेंट में देख रहे हैं। तो रिएक्शन को बैलेंस कैसे करते थे, इसकी टोपी उसके सर, आयरन की टोपी कितनी, दो, इधर पहनाओ, वेनेडियम की टोपी कितनी, तीन, इधर पहनाओ, ठीक हो गया। अब आयरन को बैलेंस करो, कितने आयरन हो गए, छः, तो यहाँ लिखो छः, और वेनेडियम कितने हैं, दो, दो, तो बैलेंस है, खत्म, रिएक्शन हो गई। एक और कर लो, कौन सी रिएक्शन, वही रिएक्शन जो सबसे चमत्कारी पहली रिएक्शन बड़ी सी लिखी थी। देखो के एम एन ओ फोर, इतनी बड़ी रिएक्शन लिखी थी, H two C two O four plus three H two S O four. ये थ्री मैंने क्यों लिख दिया मुझे समझ नहीं आ रहा, रिएक्शन याद है तो बैलेंसिंग भी साथ में हो जाती है। K M N O four plus H two C two O four plus H two S O four gives K two S O four plus M N S O four plus carbon dioxide plus water. शायद यही रिएक्शन थी और यही बनती है, स्टैंडर्ड रिएक्शन है, इसकी तो बैलेंसिंग तक रटी होनी चाहिए, ये इतनी स्टैंडर्ड रिएक्शन है। आप अपने पेपर देखोगे तो शायद समझ आएगा। हम्म, जरा एम एन को देखो, के एम एन ओ फोर में एम एन को देखो तो ये प्लस सेवन में, हम ये एग्जाम्पल कर चुके हैं प्लस सेवन वाला, हम्म, इसलिए मुझे याद है।
और एम एन जरा राइट साइड में देखो, S O four minus two होता है तो एम एन को प्लस टू होना चाहिए, तो ये तो घट गया यार, REDOX हो गई, हम्म, मतलब रिड्यूस हो गया ये, बिल्कुल हो गया, होने तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। कार्बन का हमने यहाँ निकाला था प्लस थ्री, अगर नहीं याद है तो याद कर लो, निकाल लो दोबारा, मैं निकाल चुका हूँ अभी अभी इसी लेक्चर में तो याद है। और कार्बन डाइऑक्साइड में देखो तो मेरे हिसाब से कार्बन डाइऑक्साइड में ये प्लस फोर स्टेट में है। अच्छा, तो H two S O four का क्यों नहीं लिख रहे हो? तो ध्यान रखना इसकी टोपी उसके सर में, अगर रिएक्टेंट में दो रिएक्टेंट आते हैं तो एक का रिडक्शन होगा, एक, एक का ऑक्सीडेशन होगा, नो डाउट। पर अगर तीन रिएक्टेंट आ जाएं तो डरने की ज़रूरत नहीं है, दो में से किसी एक का ऑक्सीडेशन, किसी एक का रिडक्शन होगा और तीसरे के ऑक्सीडेशन स्टेट में कोई चेंज नहीं आएगा। तो जो आपका H two S O four है, इसका कोई भी हिस्सा ना तो रिड्यूस हो रहा है ना तो ऑक्सीडाइज हो रहा है। तो गौर से देख लो, जो हाइड्रोजन है वो प्लस वन में है H two S O four में, और हाइड्रोजन राइट हैंड साइड में जहां भी जाएगा प्लस वन में रहेगा। और S O four minus two में है लेफ्ट हैंड साइड में, तो राइट साइड में जहां भी जाएगा वो माइनस टू में ही रहेगा। तो H two S O four के किसी भी कंपोनेंट के ऑक्सीडेशन स्टेट में कोई चेंज नहीं आ रहा। अगर नहीं आ रहा तो गौर से देखो, मैं आपको यहाँ से यहाँ ले जा रहा हूँ, यहाँ से जाने में सेवन से फाइव टू का चेंज आया, सेवन से लेके टू तक पहुंच गया, तो चेंज टोटल आया बेटा फाइव का, और एटम तो अपने पास एम एन का एक ही है, तो फाइव का ही टोटल चेंज है। जरा कार्बन की चर्चा कर लो, तीन से लेके चार पहुंचे, यानी चेंज आया एक का, पर मेरे पास रिएक्टेंट में दो कार्बन है, तो टोटल टोपी कितनी, दो की। तो जो कार्बन की टोपी है वो इसके सर, और जो इनकी टोपी है वो कार्बन के सर। टोपी ये है बेटा, चेंज इन ऑक्सीडेशन स्टेट, ध्यान रखना ये। अब इसके बाद राइट हैंड साइड पे आ जाइए और बैलेंस करते चले जाइए। तो पोटेशियम बैलेंस्ड है, मैंगनीज बैलेंस करना दो हो गए तो यहाँ दो लगा लीजिए। और कार्बन डाइऑक्साइड को देखो जरा, कार्बन कितने हो गए, पाँच दो दस, तो यहाँ पे कार्बन यहाँ दस लगा लीजिए, कोई दिक्कत बिल्कुल नहीं। अब क्या करें, अब कुछ खास नहीं, क्या क्या बचा है, क्या क्या बचा है गौर से देखो। हाइड्रोजन कितने हो गए, दस, हम्म, हाइड्रोजन हो गए दस, ओहो। और ऑक्सीजन को बैलेंस करो जरा, क्या हुआ, तो मेरे हिसाब से यहाँ पर तुमको भी दिखाई देना चाहिए कि आंसर आएगा यहाँ पे एट, और सल्फेट को देखो तो यहाँ पे आएगा तीन। आपने ऐसे कैसे कर लिया, एक सल्फेट यहाँ है, दो सल्फेट यहाँ है, तो यहाँ पे आपके H two S O four में आना चाहिए थ्री, और जैसे ही H two S O four में आ गया थ्री, तो पाँच दो दस हाइड्रोजन और तीन दो छः हाइड्रोजन, छः हाइड्रोजन तो मतलब सोलह हाइड्रोजन, सोलह हाइड्रोजन मतलब आठ वाटर के मॉलिक्यूल। रिएक्शन बैलेंस, जो रिएक्शन आपने एक पन्ने में पूरी सॉल्व करी थी, एक पूरा पेज मेरा पीडीएफ का लग गया था, उस पूरे पेज की पीडीएफ में जो रिएक्शन हुई थी वो एक स्टेप में हो गई है, बस आपको टोपी घुमानी आनी चाहिए। हम्म, तो टोपी पहनाना कई बार अच्छी चीज़ होती है। तो रिएक्शन को ध्यान से देखें, लेक्चर को दो बार देखें, तो आपको रिएक्शन की बैलेंसिंग कैसे की जाती है अच्छी तरह आ जाएगा। बहुत ज़्यादा एग्जाम्पल्स लेके टाइम वेस्ट करके काम करना नहीं चाहता हूँ, तो इसलिए इसको दो बार आप देखें, लॉस को देखें, किस तरह अप्लाई किया उसको देखें, लॉस को पहले याद करें, फिर अप्लाई करें रिएक्शन में, फिर उसी रिएक्शन को अपने मन से सॉल्व करें और उसी रिएक्शन को फिर I T U S इसकी टोपी उसके सर के मेथड से अप्लाई करें। अब आपको रिएक्शन बैलेंसिंग अगर पेपर में आ जाए कि balance the redox reaction in acidic medium पूरा पूरा सॉल्व करने के लिए चार नंबर में, तो भैया जो स्टैंडर्ड तरीका वैसे करें। पर अगर आपको रिएक्शन बैलेंस करनी है, वो एग्जाम का क्वेश्चन नहीं है, आपको बैलेंस करनी है, तो बैलेंस करने के लिए जो लास्ट ट्रिक बताई है ये सुपर्ब है, आप ऐसे ही सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो आज का लेक्चर यहीं कंक्लूड करते हैं। कल मिलेंगे नए लेक्चर के साथ REDOX के, और डिटेल डिस्कशन करेंगे REDOX का। फिलहाल बैलेंसिंग के साथ काम खत्म, n factor हमने डिटेल डिस्कशन किया और उस पर कमांड हासिल की, बैलेंसिंग को इंट्रोड्यूस किया एसिडिक मीडियम बेसिक मीडियम में, और एक ट्रिक भी सीखी है। ट्रिक को याद रखना, दो बार ज़रूर देखना, उसके बाद आपको बहुत अच्छी तरह क्लियर हो जाएगा। एक बार में ही हो जाएगा, पर दो बार के बाद आपको सच में आ जाएगा। हम्म, कल मिलते हैं, आज तब तक के लिए धन्यवाद, गुड बाय।